परिचाए यदि दो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करती हैं, तो क्या होता है? अच्छा प्रश्न है, जब दो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करती हैं, तो कोणों बनता है? आओ, तो चलो रेखाओं और कोणों तथा उनकी विशेशताओं के बारे में और अधिक जानकारी प्राप्त करें उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करदे में सक्षम हो जाएंगे रेखा, रेखा खंड, किरण और कोण को परिभाशित करदा प्रतिचेदी रेखाओं और आप्रतिचेदी रेखाओं के बीच विभेत करदा एक रेखा परिस्थित किरण से बनने वाले कोणों के बीच संबंध बताना कोणों के युक्म पर आधारित, अभी ग्रिहितों को लिखना दीगई प्रमयों को सिध्ध करना समान रेखा के समान रेखाओं से सम्बंधित प्रमय और उधारण सिध्ध करदा त्रिभुजों का योग कोण गुण बताना आधार भूत पद और परिभाशाएं हम जानते हैं कि किसी रेखा का वहभाग या अंश जिसके दो अंत बिंदू हो उसे रेखा खंड कहते हैं रेखा खंड ए बी को इस चिन द्वारा व्यक्त करते हैं रेखा का वहभाग जिसका एक अंत बिंदू हो एक किरण कहलाता है किरण AB को इस चिन्ह द्वारा व्यक्त किया जाता है और रेखा को इस चिन्ह द्वारा व्यक्त किया जाता है यदि तीन या अधिक बिंदू एक ही रेखा परिस्थित हों तो वे संरेगक बिंदू कहलाते हैं यहां AGF को संरेख बिंदू कहेंगे और बिंदू B, C और E आसंडेक बिंदू कहलाएंगे आईए अब कोण पर आएं जब दो किरणे एक ही अंत बिंदू से प्रारंब होती हैं तो एक कोण बनता है कोण को बनाने वाली दोनों किरणे कोण की भुजाएं कहलाती है और उभैनिष्ट अंत बिंदू कोण का शीर्ष कहलाता है हम विभिन कोणों के बारे में जानते हैं जैसे नियून कोण, सम कोण, अधिक कोण, रिजू कोण और प्रतिवर्दी कोण इत्यादी आईए एक एक करके इन्हें जाने कोणों के प्रकार एक एक नियून कोण का माप 0 डिगरी और 90 डिगरी के बीच होता है एक सम कोण का माप ठीक 90 डिगरी होता है और एक अधिक कोण का माप 90 डिगरी से ज्यादा और 180 डिगरी से कम होता है एक रिजू कोण 180 डिगरी के बराबर होता है और एक कोण जो 180 डिग्री से बड़ा किंतु 360 डिग्री से कम हो उसे प्रतिवर्थी कोण कहते हैं हम जानते हैं कि यदि दो कोणों का योग एक समकोण के बराबर हो तो ऐसे कोण पूरा कोण कहलाते हैं हम उन कोणों को क्या कहते हैं जिनका योग 180 डिग्री हो हाँ आप से ही हैं उन्हें संपूरक कोण कहते हैं कोणों के प्रकार तो आपके लिए एक अन्य प्रश्न है हम उन कोणों को क्या कहते हैं जिनके उभैनिष्ठ, शीठ तथा उभैनिष्ठ भुजा हो और उनकी जो भुजाएं उभैनिष्ट दाहों, वो उभैनिष्ट भुजा के विप्रीत और इस्तित हों। इन कोणों को आसन कोण कहते हैं। यहां ABD और DBC आसन कोण हैं। किरण BD उनकी उभैनिष्ट भुजा और बिंदु B उनका उभैनिष्ट शीर्ष है। किरण BA और किरण BC उभैनिष्ठ भुजाएं नहीं हैं। इसलिए हम लिख सकते हैं कोण ABC बराबर कोण ABD जमा कोण DBC। यदि वे भुजाएं जो उभैनिष्ठ नहीं हैं BA और BC हैं। वे एक रेखा का निर्मान करती हैं जो ऐसी दिखती हैं। फिर कोण ABD और DBC कोणों के रैखिक यग्म कहे जाते हैं। जब दोरे खाएं मान लीजिए AB और CD एक दूसरे को बिंदू O पर प्रतिछे दित करती हैं। तो उनसे बनने वाले कोणों को शीर्षा भिमुक कोण कहते हैं। ये दो शीर्षा भिमुक कोणों का यग्म है। एक यग्म कोण AOD और कोण BOC है। और दूसरा यग्म AOC और BOD है। प्रतिछे दी रेखाएं और आप्रतिछे दी रेखाएं। आईए अब कागस पर दो भिन रेखाएं। PQ और RS खीचें। हम इसे इस प्रकार भी खीच सकते हैं। हम देख सकते हैं कि हम इने दो भिन प्रकार से खीच सकते हैं। ये प्रतिछे दी रेखाएं हैं और ये समानतर रेखाएं हैं। और ये इन समानतर रेखाओं के विभिन बिंदूं पर पढ़ने वाले समानलंब की लंबाई होती है। इस समानलंबाई को दो समानतर रेखाओं के बीच की दूरी कहते हैं। कोणों का युग्व आईए अब उन कोणों में संबंद पर विचार करें जिन्हें कोई किरण किसी रेखा परिस्थित होकर बनाती है इस आकरिती को देखे यहां रेखा AB है और यह किरण OC है कोण AOC, कोण BOC और कोण AOB ओपर बने केंद रहें क्या हम लिख सकते हैं कोण AOC जमा कोण BOC बराबर कोण AOB हां, क्योंकि कोण AOC और कोण BOC आसन है और कोण AOB उन दो फुजाओं से बना है जो उभै निष्ठ नहीं है और हमने पढ़ा है कि जब दो कोण आसन होते हैं तो उनका योग जो भुजाएं उभै निष्ठ नहीं है उनके द्वारा बनाए गए कोण के बराबर होता है इसे एक रूप चिन्नित कीजिए कोण AOB माप 180C डिग्री है क्योंकि यह एक रिजुकोण है इसे दो के रूप में चिन्नित कीजिए एक और दो के आधार पर हम कह सकते हैं कि कोण AOC जमा कोण POC बराबर 180C डिग्री क्योंकि कोण AOB 180C डिग्री का है यहां हमें एक अभिग्रिहित प्रदान करता है आईए इसे देखें अभिग्रिहित एक अभिग्रिहित एक है यदि एक किरण एक रेखा पर खड़ी हो तो इस प्रकार बने दोनों आशन कोणों का योग 180C डिग्री होता है हम जानते हैं कि यदि दो आशन कोणों का योग 180C डिग्री हो तो वे कोणों का एक रेखिक युग्म बनाते हैं दिया हुआ है कि एक किरण एक रेखा पर खड़ी है इससे हम यह निशकर्श निकाल सकते हैं कि दो आशन कोणों का योग 180C डिग्री होता है आएए इस अभिग्रीत को दूसरे तरेके से लिखें यानि हम अभिग्रीत के दिये हुए कोण को परिणाम के रूप में लेंगे और जो परिणाम है उसे दिये हुए के रूप में लेंगे तो यह हो जाता है यदि दो आशन कोणों का योग 180C डिग्री हो तो एक किरण रेखा पर खड़ी होती है अर्थात आउभैनिष्ट भुजारेखा का निर्मान करती है अब हम ये देख सकते हैं कि अभिग्रेहित और यह कथन परस पर विलोम है आईए जाचें कि यह कथन सत्य है या नहीं विभिन मापों के आशन कोणों को खींचिये प्रतेक स्थिती में आउभैनिष्ट भुजाओं के अनुदिश एक पट्री रखिये आप पाएंगे कि केवल इस आक्रिती में दोनों आउभैनिष्ट भुजाएं पट्री के अनुदिश है अर्थात बिंदु A, O और B एक ही रेखा पर इस्थित है और किरण OC इस रेखा पर खड़ी है साथ ही हम कह सकते हैं कि कोण A, O, C जमा कोण C, O, B बराबर 125 डिग्री जमा 55 डिग्री बराबर 100C डिग्री इससे हम निशकर्ष निकाल सकते हैं कि कथन सत्य है और हम इसे एक अभिक्रिहित की रूप में निवन प्रकार लिख सकते हैं यदि दो आसन कोणों का योग एक स्वस्थी डिग्री है तो उनकी आउभयनिष्ठ भुजाएं एक रेखा बनाती हैं अभिक्रिहित दो अब हमें दो अभिक्रिहित प्राप्त हुईं इन दो अभिक्रिहितों को मिलाकर रैखिक योग्म अभिक्रिहित कहते हैं आईए अब उस इस्थिति की जांच करें जब दूरे खाएं प्रतिछेद करती हैं हम जानते हैं कि जब दूरे खाएं प्रतिछेद करती हैं तो शीर्षा भिमुकून बरापर होते हैं हम इस परिणाम को एक छोटी सी गतिविधी के पश्चाद सिद्धि करेंगे प्रमय एक यदि दो रेखाएं परस पर प्रतिछेद करती हैं तो शीर्शा भिमकोन बराबर होते हैं आईए इस प्रमय को सिद्ध करें इस कथन में यह दिया है कि दो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिछेद करती हैं आताहा मान लिजिए कि A, B और C, D दो रेखाएं हैं जो परस परबिंदू ओपर प्रतिछेद करती हैं इससे हमें शीर्शा भिमकोनों के दो युग्म प्राब्त होते हैं जिनके नाम हैं कोन A, O, C और कोन B, O, D कोन A, O, D और कोन B, O, C हमें सिद्ध करना है कि कोन A, O, C बराबर है कोन B, O, D के और कोन A, O, D बराबर है कोन B, O, C के अब किरन O, A रेखाएं सीडी पर खड़ी है आताहा कोन A, O, C जमा कोन A, O, D बराबर 180 डिग्री रेखेक युग्म अभी ग्रिहित इसे एक के रूप में चिन्हित करें इसी प्रकार कोन A, O, D जमा कोन B, O, D बराबर 180 डिग्री इसे दू के रूप में अंकित करें एक और दो से हम यह निशकर्ष निकाल सकते हैं कि कोन A, O, C जमा कोन A, O, D बराबर कोन A, O, D जमा कोन B, O, D के इससे निशकर्ष निकलता है कि कोन A, O, C बराबर कोन B, O, D इसी प्रकार यह सिद्ध किया जा सकता है कि कोन A, O, D बराबर कोन B, O, C के समानतर रेखाएं और त्रियक रेखाएं मित्रो, हमने पढ़ा है कि वो रेखा जो दो या अधिक रेखाओं को भिन बिंदों पर प्रतिछेद करती है एक त्रियक रेखा कहलाती है इस आकरिती को देखे यहां रेखा L, रेखाओं M और N को करमशह, बिंदू P और Q पर प्रतिछेद करती है इसलिए रेखा L, रेखाओं M और N के लिए एक त्रियक रेखा है देखिए कि प्रतिग बिंदू P और Q पर चार कोण बन रहे है आईए इन कोणों को कोण एक, कोण दो, कोण तीन, कोण चार, कोण पाँच, कोण छे, कोण साथ और कोण आठ के रूप में ना मंगित करें कोण एक, कोण दो, कोण साथ और कोण आठ वहे कोण कहलाते हैं जब कि कोण तीन, कोण चार, कोण पाँच और कोण छे, अन्ता कोण कहलाते हैं हमने यह भी अधियन किया था कि जब एक तरियक रेखा, दो रेखाओं को प्रतिछे दिद करती है तो हमें कोणों के युक्म प्राप्थ होते हैं आईए इन्हें एक-एक करके देखें पहले संगत कोण हैं ये हैं प्रथम कोण एक और कोण पाँच कोण दो और कोण चै कोण चार और कोण आठ कोण तीन और कोण साथ दूसरा है एक अंतर अंता कोण वे हैं कॉंड चार और कॉंड छे, कॉंड तीन और कॉंड पांच इसके पश्चाहत आता है एक अंतर वाहे कॉं वो हैं कॉंड एक और कॉंड साथ, कॉंड दो और कॉंड आठ त्रियक रेखा एक ही और के अंता कॉंड ये हैं कोंड चार और कोंड पाँच, कोंड तीन और कोंड छै त्रियक रेखा के एक ही और के अन्ता कोंड को क्रमगत अन्ता कोंड या संबंधित कोंड या सह अन्ता कोंड कहलाते हैं आईए अब इन कोंड में संबंध ग्याद करें जब रेखाएं M और N सवांतर हैं इसलिए पट्री और पैंसिल की सहायता से इन में से किनी भी दो रेखाओं के समानतर रेखाएं और उन्हें प्रतिछेत करती हुई त्रियक रेखा खींचिये। अब यदि हम संगत कोणों के किसी युग्म को मापें तो हमें प्राप्त होगा कोण एक पराबर कोण पांच, कोण दो बराबर कोण छे, कोण चार बराबर कोण आठ, कोण तीन और पराबर कोण साथ इससे हमें एक और अभिक्रिहित प्राप्त हुआ यदि एक तिरियक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिछेद करे, तो संगत कोणों का प्रतियक युग्म बराबर होता है अभिग्रेहित तीन यदि एक त्रियक रिखा दो समानतर रेखाओं को प्रतिछेत करें, तो संगत कोणों का ततियक युग्म बराबर होता है इस अभिग्रेध को संगत कोण अभिग्रेध भी कहा जाता है आईए अब इस अभिग्रेध के विलोम की चर्चा करें यदि एक तरियक रेखा, दो रेखाओं को इस प्रकार पतिछेत करे कि संगत कोणों का एक युग्म बराबर हो, तो दोनों रेखाएं समानतर होती है क्या यह कथन सत्य है? हाई ये इसकी जांच करते हैं एक रेखा AD कीचिये और इस बिंदू B और C पर अंकित कीजे B और C पर कोणों ABQ और BCS की रचना कीजिए, जो परस पर बराबर हो QB और SC को AD के दूसरी ओर से बढ़ा कर रेखा PQ और RS प्राप्त कीजिए हम देख सकते हैं कि दोनों रेखाएं परस पर प्रतिछेद नहीं करती हम दोनों रेखाओं PQ और RS के विभिन बिंदूओं पर उभे निष्ठ लंब खींच कर और उनकी लंबाई माप सकते हैं आप इसे प्रतेकिस्थान पर बराबर पाएंगे इसलिए हम कह सकते हैं कि ये रेखाएं समानतर हैं इसलिए संगत कून अभी ग्रहित का विलोम भी सत्य है अता हमें एक और अभी ग्रहित प्राप्त करते हैं जिसकी हम अगली स्क्रीन में चर्चा करेंगे अभी ग्रहित चार और प्रमय दो पिछली स्क्रीन में हमने जो अभी ग्रहित प्राप्त किया है यदि एक त्रियक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिछेद करे कि संगत कोणों का एक युक्म पराबर हो तो दोनु रेखाएं परस पर समांतर होती है अब हम एक त्रियक रेखा द्वारा दो समांतर रेखाओं को प्रतिछेत करने से बने एकांतर अंता कोणों के बीच कोई संबंद ग्यात करने के लिए संगत कोण अभिक्रहित का प्रयोग करेंगे त्रियक्रेखा PS और समानतर रेखाओं AB और CD को क्रमशा पिंदों Q और R पर प्रतिछेद करती है संगत कोण अभिक्रहित के प्रयोग से हम जानते हैं कि कोण PQA बराबर कोण QRC के इसे एक के रूप में अंकित कीजिए तथा कोण PQA बराबर कोण BQR के क्योंकि ये शीर्शा भिमुकोड है इसलिए इन्हें दो के रूप में अंकित कीजिए अताहा एक और दो से हम यह निशकश निकाल सकते हैं कि कोण BQR बराबर कोण QRC के इसी प्रकार कोण AQR बराबर कोण QRD वो प्रोग्त परिणाम को एक प्रमई के रूप में इस प्रकार लिखा जा सकता है यदि एक तिरियक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिछेत करें तो एकांतर अंतर कोणों का प्रतिक युग्म बराबर होता है अब संगत कोण AQR के विलोम का प्रयोग करके यहां तिरियक रेखा PS रेखाओं A, B और C, D को क्रमजाब बिंदों Q और R पर इस प्रकार प्रतिछेत करती है कि कोण BQR बराबर कोण QRC है तथा कोण BQR बराबर कोण PQA है क्यूंकि यह शिर्चा भिमक कोड है इसे एक के रूप में अंकित कीजिए लेकिन कोण BQR बराबर कोण QRC जो की दिया है इसे दो के रूप में अंकित कीजिए अतहा एक और दो से हम यह निशकर्ष निकाल सकते हैं कि कोण PQA बराबर कोण QRC परन्तु यह संगत कोण है अतहा ए भी समानतर है CD के क्यूंकि यह संगत कोण अभिक्रिहत का विलोम है इस कथन को एक प्रमय के रूप में व्यक्त किया जा सकता है यदि एक त्रियक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिछेद करे कि एक अंतर अंतह कोणों का एक युक्मू पराबर है तो दोनों रेखाएं परस पर समानतर होती है प्रमय चार और पाँच त्रियक रेखा के एक ही ओर के अंताह कोड़ों से संबंधित दो अन्य प्रमे हैं यदि एक त्रियक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिछेत करे तो त्रियक रेखा के एक ही ओर के अंताह कोड़ों का प्रतिक युग्म संपूरक होता है यदि एक त्रियक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिछेत करें कि त्रियक रेखा के एक ही और के अंतहकोडों का एक युग्म संपू रखो तो दोनों रेखाएं परस पर समानतर होती हैं एक ही रेखा के समानतर रेखाएं आएए इसकी जांच करें कि यदि दो रेखाएं एक ही रेखा के समानतर हों तो क्या वे परस पर समानतर होंगी इस आगरिती को देखे यहां रेखा M समानतर है रेखा L के और रेखा N समानतर है रेखा L के आईए रेखाओं N, M और L के लिए एक त्रियक रेखा T कीचे यह दिया है कि रेखा M समानतर है रेखा L के और रेखा N समानतर है रेखा L के आताहा संगत कॉन अभी ग्रेट के प्रयोक से हम कह सकते हैं कि कॉन एक बराबर है कॉन दो के और कॉन एक बराबर है कॉन तीन के इसलिए इन दोनों के आधार पर हम कह सकते हैं कि कोण दो बराबर है कोण तीन के परंतु कोण दो और कोण तीन संगत कोड हैं और ये बराबर है अताहा संगत कोण अभिग्रेत विलोम के प्रयोग से हम कह सकते हैं कि रेखा M समानतर है रेखा N के और इस परिणाम को निम्न प्रमय के रूप में भी व्यक्त किया जा सकता है वे रेखाएं जो एकी ही रेखा के समांतर हों परस पर समांतर होती है उधारण आईए अब समांतर रेखा से संबंधित कुछ उधारण हल करें दिया है कि यदि PQ समांतर है RS के कोण MXQ बराबर 135 टिक्री और कोण MYR बराबर 40 टिक्री कोण XMY ग्याद कीजिए हल करने के लिए हमें M से होकर रेखा PQ के समांतर एक रेखा AB खींचने की आवशक्ता है अब AB समांतर है PQ के और PQ समांतर है RS के इसलिए AB समांतर है RS के क्यूंकि एक रेखा के समांतर दो रेखाएं परस पर समांतर होती हैं अब कोण QXM जमा कोण XMB बराबर है 180 टिक्री के AB समांतर है PQ के त्रिया ग्रेखा XM के एक ही और के अंता कोण है परंतु कोण QXM बराबर 135 टिक्री आताहा 135 टिक्री जमा कोण XMB बराबर 180 टिक्री इसलिए कोण XMB बराबर 45 टिक्री इसे हम एक से चिन्नित करते हैं अब कोण BMY बराबर कोण MYR क्योंकि AB समांतर है RS के अताहिए एक अंतर कोण है इसलिए कोण BMY बराबर 40 टिक्री इसे हम दो से चिन्नित करते हैं एक और दो को जोडने पर हमें प्राप्त होता है XMB जमा कोण BMY बराबर 45 टिक्री जमा 40 टिक्री इस प्रकार कोण XMY बराबर 85 टिक्री त्रिभुजों का कोण योग गुण क्या आप बता सकते हैं कि त्रिभुज के सभी कोणों का योग कितना होता है जी हाँ आप सही है त्रिभुज के सभी कोणों का योग 180 टिक्री होता है हाईए इस कथन को समांतर रेखा से संबंधित अभी ग्रिहितों और प्रमयों का प्रयोग करके सिध्ध करें कुण है किसी त्रिभुज के कोणों का योग 180 डिग्री होता है हमें एक त्रिभुज PQR दिया है और कुण एक, कुण दो और कुण त्रिभुज PQR के कुण है हमें सिध्ध करना है कि कुण एक, कुण दो और कुण तीन का योग 180 डिग्री होता है आईए भुजा QR के समांतर उसके समुक्षिर्ष P से होकर एक रेखा XPY कीचिये अब XPY एक रेखा है अतह कुण चार एक और पांच का योग 180 डिग्री है इसे एक से चिनित कीचिये परंतु XPY QR के समांतर है और PQ PR त्रियक रेखाए है इसलिए कुण चार बराबर कुण दो है और कुण पांच बराबर कुण तीन है क्यूंकि ये एक अंदर कुणों के युक्म है अब कुण चार और कुण पांच का मान एक में रखने पर हमें प्राब्त होता है कुण दो जमा कुण एक जमा कुण तीन जो के बराबर है 180C डिग्री के या हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं प्रमय आठ क्या आपको त्रिभुज के बहिशकोणों के बारे में याद है इस आकरिती को देखिए यहां भुजा QR को S बिंदू तक बढ़ाया गया है कुण PRS को त्रिभुज PQR का बहिशकोण कहते है क्या कौन 3 और 4 का योग 180 डिग्री के बराबर है हां यह 180 डिग्री के ही बराबर है क्योंकि यह कोणों का रैखिक युक्म है इसे एक से चिन्हित कीजिए साथ ही कोण 1 जमा कोण 2 जमा कोण 3 बराबर 180 डिग्री है क्योंकि तिर्भुज के सभी कोणों का योग 180 डिक्री होता है तो इसे दो से चिन्हित कीजिए एक और दो के आधार पर हम कह सकते हैं कोण चार, कोण एक और कोण दो के योग के बराबर है इस परिणाम को एक प्रमे के रूप में निम्न प्रकार व्यक्त किया जा सकता है यदि एक तिर्भुज की एक भुजा बढ़ाई जाए तो इस प्रकार बना बहिशकोन दोनों अन्ता अभिमुक यानि विपरीत कोणों के योग के बराबर होता है इस प्रमे से ये स्पस्ट है कि किसी तिर्भुज का एक भुज़कोन अपने दोनों अन्ता अभिमुक कोणों में से प्रतेक से बढ़ा होता है अब इन प्रमे का प्रयोग करके कुछ उधारण हल करें यदि क्यू टी पी आर पर लंब है कोण टी क्यू आर बराबर 40 डिगरी और कोण एस पी आर बराबर 30 डिगरी है तो एक्स और वाई ग्याद कीजिए आईए से हल करें त्रिभुज टी क्यू आर में 90 डिगरी जमा 40 डिगरी जमा एक्स बराबर 180 डिगरी अता एक्स बराबर 50 डिगरी होगा साधी वाई बराबर कोण एस पी आर जमा एक्स क्यूंकि हम जानते हैं कि यदि एक त्रिभुज की एक भुजा बढ़ाई जाए तो इस प्रकार बना बहिश कोण दोनों अन्ता अभिमुक यानि विपरीत कोणों के योग के बराबर होता है अता वाई पराबर 80 डिगरी है क्या आप जानते हैं एकांतर अंता कोण, एकांतर वाह कोण, संगत कोण और त्रियक रेखा के एक ही और के एकांतर कोण विबिन कोणों के नाम हैं जो रेखाओं के प्रतिछेत करने पर बनते हैं इन नामों का प्रियोग तब करते हैं जब रेखाएं समांतर होती हैं और जब वे समांतर नहीं होती हैं। सारांश आईए हमने जो कुछ सीका है उसे संक्षेप में दोहराएं। यदि एक किरण एक रेखा पर खड़ी हो तो इस प्रकार भने आसन कोणों का योग 180 डिग्री होता है और इसका विलोम भी सत्य है। इस गुण को रेखिक युग्म अभी ग्रहित कहते हैं। यदि दो रेखाएं परस पर प्रतिछेत करती हैं तो उनके शीर्षा भिमकोन बराबर होते हैं। यदि एक त्रियक रेखा दो समांतर रेखाओं को प्रतिछेत करें तो संगत कोणों का प्रतेक युग्म बराबर होता है। एक अंतर अंतर कोणों का प्रतिछुग्म बराबर होता है और त्रियक रेखा के एक ही ओर के अंतर कोणों का प्रतिछुग्म संपूरख होता है। यदि एक त्रियक रेखा दो रेखाओं को इस प्रकार प्रतिछेत करे कि या तो संगत कोड़ों का कोई युग्म बराबर हो या एक आंतर अंता कोड़ों का कोई युग्म बराबर हो या फिर त्रियक रेखा के एक ही और के अंता कोड़ों का कोई एक युग्म संपूर रखो तो ये दोनो रेखाएं समानतर होती हैं वे रेखाएं जो एक ही रेखा के समानतर होती हैं परस पर समानतर होती हैं एक तिर्भुज के तीनों कोडों का योग एक स्वस्थी डिग्री होता है यदि किसी तिर्भुज की एक भुजा को बढ़ाया जाए तो इस प्रकार बना बहिशकों अपने दोनों अंता अभिमुकोडों के योग के बराबर होता है